Saving an Excel File इस लेसन में आप सीखेंगे के Save और Save As की Commands को किस तरह इस्तेमाल करते हैं? Excel 97-2003 की Compatible File किस तरह सेव करते हैं? Excel Workbook को PDF में कैसे सेव करते हैं? Saving Workbooks जब आप Microsoft Excel में एक नई Workbook बनाते हैं तो आपको इसे Save और बाद में उसे Access भी करना आना चाहिए Excel में आप अपने Workbook डॉक्यूमेंट को कई मुख्तलिफ फॉर्मैट्स में Save कर सकते हैं To Use the Save As Command Save As Command से आप फाइल का नाम और उसकी Location का इंतखाब करते हैं आप इस Command को तब इस्तेमाल करते हैं जब आप फाइल को पहली बार Save कर रहे हों या आप अपनी फाइल को Excel की किसी दूसरी वर्जिन में Save करना चाहते हों जबकि आपकी Original File भी अपनी जगा Save रहे File Tab पर क्लिक करें Save As को मुन्तखिब करें आपके सामने Save As Dialog Box खुल जाएगा जहां आपने फाइल को Save करना हो उस Location का इंतखाब करें वर्क बुक का नाम दें और Save पर क्लिक करें अगर आप Windows 7 इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपकी Files by Default आपकी Document Library में Save होती हैं जबके Windows की दूसरी कई वर्जिन में Files by Default आपके My Documents के फोल्डर में Save होती हैं To Use the Save Command Quick Access Toolbar से Save पर क्लिक करें आपकी वर्क बुक उसी क्रंट लोकेशन पर Save हो जाएगी उसी नाम से अगर आप File को पहली बार यानि नई File Save कर रहे हों तो Save as Dialog Box खुद बखुद आपके सामने खुल जाता है To Use, Auto-Recover Microsoft Excel आपकी Files को Automatically एक Temporary Folder में Save करता है अगर Excel पर काम करने के दोरान आप अपनी File को Save करना भूल जाएग या खुदाना खास्ता Excel Software क्रैश हो जाएग तो आप Excel की बनाए गई Auto Save File के जरिये अपनी File को Recover कर सकते हैं ऐसी Workbook खोलें जिसे Save किये बगेर Close किया गया हो Backstage View में Info पर क्लिक करें अगर Excel ने आपकी File Auto Save की होगी तो उसकी मुख्तलिफ Version आपको Versions की Option के अंदर नजर आ रही होंगी इन में से किसी एक को खोलें आपकी Workbook के Ribbon के नीचे पीले रंग का एक Caution Note नजर आने लगेगा जिस पर Restore का बटन होगा अपनी Excel फाइल को Recover करने के लिए इस Restore बटन को क्लिक करके OK करें By default Excel हर फाइल को 10 मिनट बाद Auto Save करता रहता है लेकिन अगर आप अपनी Workbook को 10 मिनट से पहले बंद कर दें तो ये Auto Save नहीं होगी और आप इस फाइल को Recover नहीं कर सकते To Save as an Excel 97-2003 Workbook बाज आपको ऐसी Workbook पर काम करना पड़ सकता है जो Excel की पुरानी Versions में बनी हूँ मसलन, Excel 2003 या Excel 2000 वगेरा इस किसम की Workbook सिर्फ Compatibility Mode में Open हो सकती है Compatibility Mode असल में तमाम नए और Advanced Features को Disable कर देता है और उन Basic Features को Enable कर देता है जो सिर्फ किसी Workbook को बनाने के लिए इस्तेमाल किये जाते हैं मिसाल के तौर पर अगर आप कोई ऐसी Workbook खोले जो Excel 2003 में बनी हुई हो तो आप सिर्फ वोही Tabs और Commands इस्तेमाल कर सकती ही जो Excel 2003 में है अगर आप ऐसे Environment में काम कर रहे हैं जहां बाकी लोग पुराने Version में काम करते हैं तो ये सबसे बहतर है कि आप Workbook को Excel के पुराने Version में सेव करें ताके इस Workbook की File Extension तबदील न हो और Worksheet तमाम लोग आसानी से Access कर सकें To Convert a Workbook अगर आप Excel 2010 के तमाम Features को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप अपनी Workbook को Microsoft Excel 2010 के File Format .xlsx में Convert कर सकते हैं यहां ये बात याद रखें कि इस प्रॉसेस से आपकी Workbook के Layout में चन तबदीलियां आ सकती हैं File Tab पर क्लिक करें और Backstage View को Access करें Save as Command को ढूंडें और Select करें आपके सामनी Save as का Dialog Box जाहिर होगा Location को Select करें जहां आपने अपनी File सेव करनी है File का नाम दें और Save को क्लिक कर दें Save as Type में से Excel 97 to 2003 Workbook को क्लिक करें आपकी Workbook पुरानी File Type के साथ सेव हो जाएगी To Save as a PDF अपनी Workbook को Adobe Acrobat Document की File में सेव करना PDF File सेव करना कहलाता है ये खास तोर पर उस वक बहुत फाइदमन्द होता है जब आप किसी ऐसे यूजर से अपने Excel फाइल शेर करें जिसके पास Excel ना हो और आप उन्हें सिर्फ पढ़ने के लिए वर्कशेट देना चाहते हूं और ये चाहते हूं कि वो इस वर्कबुक में कुछ एडिट ना कर सकें File टैप पर जाएं, Save As को सिलेक्ट करें Save As ड्रॉप्डाउन मेन्यू से PDF की Option सिलेक्ट करें अपने कंप्यूटर में लोकेशन का इंतखाब करें जहां आपने PDF फाइल सेव करनी हूँ अब PDF फाइल का नाम दें और Save बटन पर क्लिक करें By default Excel, सिर्फ उसी वर्कशीट को PDF में कनवर्ट करता है, जिस पर आप काम कर रहे हूँ. अगर आपने अपनी वर्कबुक की तमाम वर्कशीट को PDF में सेफ करना हो, तो फाइल सेफ करते हुए Options के बटन को क्लिक करें. Option Dialog Box खुल जाएगा. इस Dialog Box से Entire Workbook की Options सिलेक्ट करके OK करें. Creating Simple Formulas इस Lesson में आप सीखेंगे के Excel के साधा फॉर्मुले किस तरह बनाए जाते हैं? Add, Subtract, Multiply और Divide के Mathematical Functions किस तरह इस्तिमाल किये जाते हैं? Cell Reference के साथ मुख्तलिफ सेल्स में दी गई वैलियूस को किस तरह फॉर्मुला लगाकर आसानी से कैल्कुलेट करते हैं? Creating Simple Formulas Formula एक ऐसी हिसाबी मसावाद या Mathematical Equation होती है जिसको अपलाई करके हम मुख्तलिफ कैल्कुलेशन्स परफॉर्म करते हैं जैसे एक कैल्कुलेटर मुख्तलिफ हिसाबी अमल करता है Microsoft Excel की सबसे बड़ी खूबी ये है कि हम इसमें Cell Reference के जरिए किसी भी सेल का हवाला देकर कैल्कुलेशन्स कर सकते हैं Excel हमारी कैल्कुलेशन्स के लिए Standard Operations को इस्तेमाल करता है जैसे Plus Sign, Addition या जमा करने के लिए Minus Sign, Subtraction या तफरीक के लिए Staric, Multiplication या जर्प के लिए Forward Slash, Division या तक्सीम के लिए Caret, Exponent के लिए एक बात जरूर याद रखें कि Excel में तमाम फॉर्मिले बराबर के साइन के साथ एपलाई होते हैं To create a simple formula in Excel उस cell को select करें जिसमें आपने result शो करना हो मिसाल के तौर पर यहां हम B4 को select करते हैं Equal sign type करें अब वो formula type करें जिसे आप calculate करवाना चाहते हैं मिसाल के तौर पर हम 75 slash 250 लिखते हैं Enter प्रेस करें ये देखें, formula calculate हो गया और result भी जाहिर हो गया उसी cell में जिसे हमने मुन्तखिब किया था अगर आपकी calculation का result बड़ी figure या रकम में आए तो ये result वाले cell में pound sign के साथ जाहिर हो रहा होगा ऐसी सूरत में column width को थोड़ा सबरहानी से ये मसला हल हो जाएगा Creating formulas with cell references उस cell को select करें जिसमें आपने result शो करना हो मिसाल के तौर पर यहां हम B3 को select करते हैं Equal sign type करें अब उस cell का address लिखें जिसकी value equation में पहले आती है इस मिसाल के हिसाब से B1 का reference दें अब operator लिखें जो आपने formula में इस्तमाल करना हो मिसाल के तौर पर plus का sign जमा के लिए अब इस cell का address दें जो equation में दूसरे नमबर पर आती है मिसाल के तौर पर हम यहां cell B2 का address देते हैं keyboard से enter प्रेस करें यह देखें formula calculate हो गया है और B3 में इसका result भी नजर आ रहा है अब अगर आप cell B1 या cell B2 की values को बदलें तो total खुद बखुद तबदील होगा और equation automatically recalculate होगी Excel आपको कभी नहीं बताएगा क्या आपका formula दुरुस्त है या गलत यह आपको खुद देखना होगा क्या आपका formula दुरुस्त है या नहीं To create a formula using the point and click method उस cell को select करें जिसमें आपने result शो करना हो मिसाल के तौर पर यहां हम B4 को select करती है Equal sign type करें अब formula में आने वाले पहले cell को select करें मिसाल के तौर पर A3 अब operator लिखें जो आपने formula में इस्तमाल करना हो मिसाल के तौर पर steric assign जर्ब के लिए अब इस formula में next cell को click करें मसलन B3 Keyboard से enter प्रेस करें यह देखें formula calculate हो गया है और उसका result भी नजर आ रहा है To edit a formula जिस cell को edit करना हो उससे select करें अब अपने mouse cursor को formula बार में click करें और अपनी मर्जी से formula edit करें आप cell को double click करके भी directly formula देख और edit कर सकते हैं जब आप यह कर चुकें तो keyboard से enter प्रेस करें यह देखें नए result cell में नए value नजर आ रही है अगर आप इस calculation को मनसूख करना चाहते हैं तो cancel command cross को formula बार में select करें अगर आप बहुत ज़्यादा डेटा पर काम कर रही हूं तो अपने इस डेटा को एक से ज़्यादा वर्कशीट में रखने से आपका काम मजीद organized या मुनज़म हो जाता है objectives इस lesson में आप सीखेंगे के Worksheet tabs को नाम और color कैसे assign करते हैं Worksheets को copy, delete, add और move कैसे करते हैं Worksheets को group और ungroup कैसे करते हैं Column और rows को freeze या मुनजमिद कैसे करते हैं ताकि जब आप Excel Worksheets को scroll करें तो ये अपनी जगह से ना हिलें और आपको जूं की तूं नजर आती रहें Introduction to Worksheets जब आप Excel Workbook को खोलते हैं तो by default आपके सामने तीन Worksheets नजर आती हैं और इनके नाम पहले से मुकरर करता Sheet 1, Sheet 2, Sheet 3 होते हैं आप अपनी आसानी के लिए इन Worksheets को rename कर सकते हैं इसके इलावा इनको निशानी के तौर पर मुख्तलिफ colors भी दे सकते हैं और आप Worksheets को delete, copy, move, insert भी कर सकते हैं To rename Worksheets Worksheet tab पर right click करें जिसको आपने rename करना हो आपके सामने Worksheet menu खुल जाएगी यहां से rename को select करें Worksheet का नाम खुद बखुद highlight हो जाएगा और अब इसमें अपनी मर्जी का नाम type करें Worksheet tab के बाहर कहीं भी click करें आपकी Worksheet rename हो गई है To insert new worksheet Worksheet tab में insert worksheet के icon पर click करें एक नई worksheet बन जाएगी To delete worksheets आप अपनी workbook में जो भी worksheet चाहें delete कर सकते हैं Worksheet को select करें जिसे आपने delete करना हो अब इस पर right click करके delete की option को click करें अगर एक से जायत worksheets को delete करना हो तो उनको keyboard से shift दबा कर mouse से select करें और किसी एक worksheet पर right click करके delete करें To copy a worksheet जिस worksheet को copy करना हो उस पर right click करके menu से move और copy command को click करें Move और copy dialogue box आपके सामने खुल जाएगा इसमें यहाँ इस create a copy के check box को click करें ओके का button प्रेस करें आपकी worksheet copy हो गई है और इसका नाम इसी original worksheet वाला होगा और उसके साथ version number का इजाफा हो जाएगा To move a worksheet जिस worksheet को move करना हो उसको select करें और mouse को drag करें आप देखेंगे के mouse pointer की शकल एक छोटी सी worksheet की मानिंद हो जाएगी अब mouse pointer को यहाँ तक drag करें जब तक यह छोटा सा तीर का निशान जाहिर होना शुरू हो जाए माउस को छोड़ें यह देखें आपकी worksheet यहाँ नई जगा move हो गई है To color code worksheet tabs आप worksheets को color codes यानि मुख्तलिफ रंगों से workbook में जाहिर करवा सकते हैं इस worksheet पर right click करें जिसे आपने color देना हो इस menu से tab color की option को click करें अब यह color menu खुल गया है इस color menu में से अपनी मर्जी का रंग मुंतखब करें जो आप इस tab को देना चाहते हैं यह देखें इस worksheet का tab color तबदील हो गया है Grouping and Ungrouping Worksheets Excel में आप एक वक में एक worksheet में या एक से ज्यादा worksheets में काम कर सकते हैं क्यूंकि worksheets को groups में तबदील किया जा सकता है और इस grouping के जरिए जब एक worksheet में काम करें या कोई तबदीली करें तो यह तबदीली बाकी worksheets में भी खुद बखुद हो जाती है किसी एक worksheet को select करें जिसे आपने group में रखना हो अब अपने keyboard से control key को press करें और hold करके रखें अब दूस्य worksheet को select करें जिसे आपने group में add करना हो इसी तरह जो worksheets आपने इस group में रखनी हो उनको select करते जाएं अब control key को छोड़ें जो worksheets आपने select की थी उनका एक group बन किया है और इसमें शामिल worksheets tabs का रंग सफेद है To ungroup all worksheets Worksheet group में से किसी एक worksheet पर right click करें वर्कशीट मेन्यू खुल जाएगा इस मेन्यू से ungroup को click करें आपकी worksheet ungroup हो गई है Freezing worksheet pans Excel में ये सलाहियत भी है कि आप खास rows या columns को मुझमिद या freeze कर सकते हैं ये अमल freezing pans कहलाता है इस option से जब आप worksheet को scroll करते हैं तो वो rows या columns आपको इसी तरह नजर आते रहेंगे To freeze rows जिस row को आपने freeze करना हो उससे निचली row को select करें मिसाल के तौर पर आप चाहते हैं कि worksheet की पहली और दूसरी row हमेशा worksheet के ऊपर नजर आती रहे तो आप worksheet की row 3 को select करें और view tab पर click करें Windows group से freeze pants की command पर click करें एक drop-down menu खोल जाएगा freeze pants की option को select करें freeze rows के नीचे एक काले रंग की line आपको नजर आने लगेगी अब आप अपने worksheet को scroll down करके देखें पहली दो rows इसी तरह आपको top पर दिखाई देती रहेंगी to freeze columns जैसे आप rows को freeze कर सकते हैं उसी तरह column को भी freeze कर सकते हैं जिन columns को freeze करना हो उनसे अगले एक column को select करें यानि अगर आपने column A और column B को freeze करना हो तो column C को select करें और view tab पर click करें Windows command group से freeze pans की option को select करें काले रंग की एक लाइन freeze हुए columns के आगे नजर आने लगेगी अब आप worksheet को बाइन से दाइन स्क्रोल करके देखीं column A और column B आपको worksheet के बाइन जानिप नजर आएंगी तो अन्फ्रीज पैंस विव टैब पर click करें फ्रीज पैंस कमांड पर click करें एक drop-down menu खुल जाएगा इस menu से अन्फ्रीज पैंस की option को select करें काले रंगी लाइन खत्म हो जाएगी और पैंस अन्फ्रीज हो जाएंगे आप अपनी workbook के किसी खास हिस्से को print कर सकते हैं और ये भी set कर सकते हैं कि एक पेज पर कितना data या content print हो इस lesson में आप सीखेंगे के workbook, worksheet और कुछ खास cells को कैसे print करते हैं आप print करने से पहले page orientation, page title, margin और page breaks कैसे set कर सकते हैं Excel की पहली version में print preview की option होती थी जिसके जरिये आप अपनी workbook का print करने से पहले preview देखकर workbook को modify कर लेते थे लेकिन आप notice करेंगे कि Excel 2010 में ये print preview की option निकाल दी गई है लेकिन असल में इस option को निकाला नहीं गया है बलके इसे print pan बनाने के लिए print window में यक्चा कर दिया गया है जिसे backstage view में देखा जा सकता है to view the print pan file tab पर click करें आपके सामने backstage view खुल जाएगा print को select करें ये देखें print pan open हो गया है जिसमें by तरफ print settings और दाइं तरफ print preview नजर आ रहा है अब हम आपको इस print pan की मुख्तलिफ options के बारे में बताते है print button जब आपका document बिलकुल तयार हो जाए तब इस print button को click करके print करें printer इस option से आप printer का इंतखाब करते हैं जिससे आपने print लेना होता है ये option तब का रामत है जब आपका computer एक से ज्यादा printers के साथ attached हो print range इसके जरीए आप ये मुन्तखिब करते हैं कि आपने active worksheet जिस पर आप काम कर रहे होते हैं को print करना है पूरी workbook को print करना है या कुछ cells की selection का print लेना है collated, uncollated अगर आप अपने document की एक से ज्यादा copies लेना चाह रहे हों तो आप इस option से ये set कर सकते हैं किस document की collated copies प्रिंट करनी है या uncollated orientation इस option से आप अपने document का landscape या portrait style set कर सकते हैं paper size अपने printer के लिहाज से कागस का size मुन्तखिब कर सकते हैं मसलन A4, letter, legal, A3 वगेरा margins यहाँ से आप page margin को adjust कर सकते हैं ये option आप printer से निकलने वाले print को side उसे कटने से रोकने के लिए इस्तिमाल कर सकते हैं scaling इस option से आप ये पैमाना set कर सकते हैं कि print के वक्त कागस पर worksheet किस size में print होगी आया या अपने असल पैमाना या actual scale में print होगी पूरी worksheet एक ही कागस पर print होगी तमाम column एक कागस पर print होगे या फिर तमाम rows fit होकर एक ही कागस पर print होगी Print Preview इस option के जरिये आप print करने से पहले अपनी worksheet का preview या जाईजा ले सकते हैं कि कागस पर worksheet किस तरह नज़र आएगी यहाँ इस एरो से आप अपनी worksheet के मुख्तलिफ pages का preview देख सकते हैं To change page orientation दुनिया भर में कागस के दो ही style मुरविजा हैं एक landscape और दूसरा portrait style Landscape style में कागस अमूदी या horizontally होता है जबकि portrait style में कागस उफकी या vertically set होता है ज्यादा रोज को एक page में fit करके print लेना portrait style में बेहतर होता है जबकि ज्यादा columns को एक ही page में fit करके print लेना landscape style में बेहतर होता है आईए अब हम आपको बताती हैं कि page को किस तरह portrait और landscape में set करती हैं फाइल टैब को क्लिक करें प्रिंट की option को क्लिक करें आपके सामने print pen खुल जाएगा अब orientation के drop-down menu से portrait या landscape orientation को select करें ये देखें आपके page की orientation तबदील हो गई है to fit a worksheet on one page फाइल टैब पर क्लिक करें प्रिंट की option को क्लिक करें आपके सामने print pen खुल जाएगा यहाँ scaling की drop-down menu से fit sheet on one page की option को select करें देखें आपकी worksheet का size कम होकर एक page में fit हो गया है लेकिन यहाँ यह बात याद रखें कि अगर आपकी worksheet का size बहुत ज़्यादा छोटा दिखाई देगा तो उसे पढ़ने में दुश्वारी होगी आपकी worksheet के margin का set होना बहुत ज़रूरी है ताके आप और दूसरे पढ़ने वाले इसे आसानी से पढ़ सकें प्रिंट प्रिव्यू के जिरिए आप page margins को adjust कर सकते हैं फाइल टैब पर क्लिक करें प्रिंट की option को क्लिक करें आपके सामनी print pan खुल जाएगा शोव margins के button पर क्लिक करें आपकी worksheet के margins जाहिर हो जाएंगे किसी एक margin marker पर mouse को hover करें यहां तक के pointer एक double arrow की शकल में आ जाए क्लिक करें और मतलूबा जगह तक drag करते हुए mouse के double arrow को ले जाएं माउस को छोड़ी और यह देखें आपकी worksheet के page margins तबदील या modify हो गए हैं To use print titles आप जरह यह तसवर करें कि किसी worksheet को पढ़ना कितना मुश्किल होगा कि अगर इसके row या column की headings सिर्फ पहले page पर ही आएं Print title की command से आप खास row या column को हर page पर दिखा सकती हैं Page layout tab पर click करें Print titles की command को select करें Page setup dialogue box खुल जाएगा Rows to repeat at top वाले text box के आखर में जो icon है उसे click करें आपके mouse pointer की शकल कुछ इस तरह selection arrow जैसी हो जाएगी अब जिन rows को आप हर printed page पर दिखाना चाहते हैं उनको select करते जाएं Rows to repeat at top का dialogue box आपकी row selection को record करेगा अब rows to repeat at top वाले text field के आखर में icon पर click करें Column के लिए इस अमल को column to repeat at left के text field के साथ दोहराएं OK बटन को click करें अब print preview से जा कर देखें के print होने के बाद आपकी worksheet किस तरह दिखाई देगी To insert a break Page layout tab पर click करें जिस column या row पर break करना हो उस column के right और row के नीची page break का ताय युन करें मिसाल के तौर पर column C को select करें Breaks के drop-down menu से insert page break की command को select करें Break insert हो गई है अब आप print preview से ये confirm कर लें कि ये page break सही जगा लगा है या नहीं